अपनी स्किन को जो है दानों से और कील महासों से कैसे बचा के रख सकते हैं? यानि कि एक्नी से, पिम्पल से कैसे बचा जा सकता है? ब्लाक हैज और वाइज हैज को कैसे वॉइट किया जा सकता है? तो इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि हम ऐसा जो अपना फेस वॉष है वो रखें जो के ऑईल बैलंसिंग हो जिस वकट आपकी स्किन का ऑईल बैलंस रहेगा तो ये इशू नहीं आएगा कि सीवम बन रहा है और वो किदर को जाए? और कैसे जो है वो आपकी स्किन जो है ठीक रहे और उसके उपर दाने और पिम्पल्स ना बने इक तो बहुत ज़रूरी है कि हम ऑयल बैलंसिंग फॉर्मूला जो है वो फेस वॉष करने के लिए यूज करें कोई ज़रूरी नहीं होता अगर आपकी स्किन जो है वो नॉमल है या नॉमल टू ओइली है तो आप oil balancing formulas ऐसे होते हैं available या ऐसे हम prescribe कर देते हैं जिनको use करने से आपकी skin dry नहीं होगी लेकिन आपके pores clog नहीं होगे ठीक है इसमें मैं थोड़ा सा आपको explain करना चाहूंगी जैसे आप यह देखें यह आपका pore है इतर आपका pore है और यह उसकी opening है जो आपको face के ऊपर नजराती है यह नीचे जो है वो इसका sack है ठीक है इसका area है यह इसका घर है इसी घर के अंदर different कमरे हैं एक कमरे के अंदर hair follicle है जो के बाल बनाता है एक कमरे के अंदर sweat gland है जो के पसीना लेके आता है और एक कमरे के अंदर sebaceous gland है यह जिसको हम oil producing gland कहते हैं और वो oil बना रहा होता है यह oil produce कर रहा होता है ठीक है अब इस कमरे के अंदर जैसे ही कुछ चोप करेगा यह जैसे ही इस कमरे के अंदर stuffing जादा हो जाएगी जैसे oil से भर जाए या आप उपर से कोई ऐसा moisturizer, ऐसा sun block या ऐसा makeup यूज़ करें जो कि oil waste हो और वो इसके अंदर pores के अंदर फस जाएगा तो बहुत जादा high chances हैं कि आपकी skin के उपर दाने बनेंगे और इससे हमने बचना है इसलिए कोशिश ये करें कि ये area आपका बिल्कुल साफ रहे तो इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि हम अपनी skin के ऊपर ऐसी चीजों को avoid करें लगाना जो कि oil को produce करने में help करती है या फिर आपके pore को clog कर सकती है यानि कि pore के अंदर फस सकती है और के अंदर ये फसेगा या कोई भी चीज फसेगी तो आप देखेंगे कि दाने जरूर बनेंगे और blackheads और whiteheads भी बन जाएंगे